कुणों के कारण, आज बड़े-बड़े मल्टी-नाशनल कंपनीज इंडिया के ग्रोथ में इन्वेस्ट करने को रेडी है और ये आप आजकल देखी सकते हैं कि कैसे साल बर साल हमारा देश आगे बढ़ते ही जा रहा है पर सिर्फ एक बाद हाँ जो हमारे ग्रोथ के आड़े आती है और वो है इंडिया का पूर इंफ्रस्ट्रक्चर जस्ट इस वान इशू फ्रेंट्स और इमाजिन करिये अगर हमने ये इशू को भी सॉल्फ कर दिया तो ये करना हमारा काम भी है अगर आप एक एंट्रेप्रेनर या बिजनसमैन है तो आप अपने टैक्सेज और सभी चीज़े रेगुलर्ली भरिए और कॉंट्रिब्यूट करिए इंडिया के सोशल वेलफेर डिवेलपमेंट में आप कुछ ऐसा बिजनस मॉडल चुन सकते हो जो पैसे के साथ साथ इंडिया को तरक्की के रहा में भी लिखे जाए कुछ पॉजिटिव और कंस्ट्रक्टिव बदलाव लाएक सोशल लिवल पर और अगर आप वोकिंग क्लास हो तो आप यही इंफ्रस्ट्रक्चर को बहतर ढंग से यूज़ करें हमें एक developed country के citizen की तरह सोचना होगा और अपने देश से उसी तरीके से प्यार करना होगा जिस तरह हम अपने parents से करते हैं हमारी government हमारे लिए बहुत कुछ तो कर रही है और in fact इस pandemic के वक्त वो दूसरे देशों को भी medicine supply करके उनकी भी मदद कर रही है इंडिया आज taking position से giving position में है जो निस्वार्द भाव से आज देशों की मदद कर रहा है जो कि global level पर भी हमारी एक बहुत ही अच्छी चवी याने की image create कर रहा है और यह हमें actually में help कर सका हम क्यों है चाइना पर इतने dependent जब हम make in India products को use कर सकते हैं तो कोई भी हमें एक super power और एक अच्छा role model बनने से नहीं रोक सकता If we all stand together, we can overcome any struggle And with that said friend, and keep contributing for our country Jai Hind